नमस्कार दोस्तों, मैं मयंक द्विवेदी आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। मैं आप सभी के साथ यूपीएससी के सबसे शानदार चैनल गुजरात के Rajkot से यह चैनल प्रकाशित है दोस्तों आप सभी के लिए concept talk, Ramani concept talk. दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, एक विशेष यूपीएससी प्रीलिम्स के लिए एक विशेष कार्यक्रम यहाँ से लॉन्च किया गया है और देखिए इसमें previous year questions, model questions आप सभी के लिए बहुत ही शानदार तरीके से प्रश्न की सीरीज चलाई जा रही है दोस्तों। इसमें हम लोग एक सब्जेक्ट पे कंप्लीट डिस्कशन कर रहे हैं, एक एक सब्जेक्ट। जैसे मान लीजिए मैं आपके साथ हिस्ट्री पे डिस्कशन कर रहा हूँ तो वी के रमानी सर आपके साथ इकोनॉमी पर डिस्कशन कर रहे हैं और हमारे जो फैकल्टीज हैं वो पॉलिटी पर डिस्कशन कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे जितने भी आपके टॉपिक हैं इन सभी पे हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। कंप्लीट डिस्कशन जिससे प्रीलिम्स होगा बहुत ही आसान। दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, आप सभी इस क्लास से जुड़े, मोस्ट वेलकम आप सभी का दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है। जल्दी जल्दी अपनी क्लास को शेयर करें दोस्तों, क्लास से जुड़े, लाइक करें, शेयर सब्सक्राइब करें दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत। मैं मयंक द्विवेदी विगत कई वर्षों से दिल्ली में विविध संस्थानों में दोस्तों पढ़ा रहा हूं और लगभग छः सालों से मैं यहाँ गुजरात से जुड़ा हुआ हूं दोस्तों, आप सभी के साथ जुड़ा हुआ हूं। तो आप सभी का प्रेम जो हमें मिलता है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन दोस्तों आप सभी का रिजल्ट हमें और उत्साहित करेगा, आप सभी का जो परिणाम है वो और उत्साहित करेगा दोस्तों। तो आप सभी दम से मेहनत करिए, अच्छे से मेहनत करिए और दोस्तों अपनी सफलता को सुनिश्चित करिए। आप सभी का स्वागत है Ramani institute for civil services Rajkot में दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आप देखिए बहुत सारे दोस्तों का कुछ प्रश्न आ रहा है, उन प्रश्नों का जवाब मैं आप सभी को देना चाहता हूं। कुछ दोस्तों ने मुझसे पूछा या क्लास में अक्सर उनका डिस्कशन होता है कि सर इतनी चर्चा एनसीईआरटी पे की जाती है, एनसीईआरटी पे होती है कि आखिर एनसीईआरटी इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्या इसका इंपॉर्टेंस प्रीलिम्स में है या मेंस में है या ओनली बेसिक नॉलेज ये हमें देता है दोस्तों? तो मेरा मानना यह है कि एनसीईआरटी एक समग्र अध्ययन आपको देता है यूपीएससी के लिए। खासतौर से जब हम बात कर रहे होंगे यूपीएससी की, तो दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जब तक तैयारी में आपका बेस नहीं स्ट्रांग होता है, बेस मजबूत नहीं होता है, तैयारी कोई भी कर रहे हो आप बेहतर नहीं होगा। आप उस तैयारी को बेहतर नहीं मान सकते हैं क्योंकि आपकी तैयारी ही तैयारी का सबसे प्रथम चरण होता है अपने बेस को तैयार करना, अपने बेस को मजबूत बनाए रखना दोस्तों। तो ऐसी स्थिति में सबसे महत्वपूर्ण बात है आप अपने बेसिक नॉलेज को स्ट्रांग करिए दोस्तों। बेसिक नॉलेज को बहुत ही स्ट्रांग करना पड़ेगा और उसके लिए जो सबसे महत्वपूर्ण भाग है, जो सबसे महत्वपूर्ण प्रयास है, वो आप एनसीईआरटी से शुरू कर सकते हैं। तो मैं इसे प्रथम कड़ी मानता हूं क्योंकि देखिए एनसीईआरटी क्या है, आप सभी को बहुत ही क्रमिक क्रमिक ज्ञान देता है, है ना, क्रमिक नॉलेज। आप देखिए सीक्वेंस बनाता है, ज्ञान का बहुत बेहतर सीक्वेंस बनाता है। जैसे मान लीजिए आप कोई क्लास सिक्स्थ की पढ़ते हैं, फिर उसके बाद सेवन में उसका, उसका डेवलपमेंट है, एट्थ में उसका डेवलपमेंट है, नाइन्थ, टेंथ, है ना, एलेवेंथ और ट्वेल्थ। दोस्तों यहाँ तक पहुँचते पहुँचते आपका नॉलेज जो है किसी एक टॉपिक पे बहुत ही बेहतर हो जाता है। तो कोशिश करिए कि जब आप अपनी तैयारी शुरू कर रहे हो तो उस तैयारी में दोस्तों आप सभी को एनसीईआरटी का क्रम पढ़ना है, छः से लेकर के बारहवीं तक का क्रम आपको पढ़ना है। दूसरी बात अगर हम लोग समझें, क्या इसका इंपॉर्टेंट मेंस में है? जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट है इसका मेंस में। क्यों? क्योंकि मेंस में हम तत्सम शब्दों या शुद्ध शब्दों का प्रयोग करते हैं। शुद्ध शब्द, है ना, जैसे हम लोग अपनी दैनिक बोलचाल की भाषा का प्रयोग करते हैं, वो मेंस में बहुत हानिकारक होता है, मेंस के लिए बहुत ही नुकसानदायक होता है। मेंस की तैयारी करते समय आपको ध्यान रखना चाहिए कि जब भी आप अपनी कोई भी बात कह रहे हो तो उसका पूरा अर्थ निकलना चाहिए। अर्थ निकलने के साथ साथ सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि आप शुद्ध लिखना जाने, शब्दों का प्रयोग शुद्ध करना चाहें तो देखिए एक तो आपको प्रथम ज्ञान होता है लिखें कैसे, ठीक है। दूसरी, दूसरा ज्ञान होता है सरल भाषा में अपने उत्तर को लिखना, सरल भाषा में, सिंपल लैंग्वेज में अपने उत्तर को लिखना दोस्तों, सरल भाषा में अपने उत्तर को लिखना। तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, कम शब्दों में, है ना, कम शब्दों में पूर्ण अर्थ। अगर दोस्तों हम लोग बात करें कि जैसे हम वर्ड लिमिट देखते हैं, जैसे 150 वर्ड है और 250 वर्ड है, देखिए हम वर्ड लिमिट पे चलते हैं, ये छोटे होते हैं, ये बड़े क्वेश्चंस होते हैं। तो अब आपको कोई प्रश्न अगर पूछा जा रहा है तो उस प्रश्न पे आपको इतना जरूर ध्यान रखना चाहिए। अब तो यूपीएससी में कॉपी में ही आपके पूरे पूरे वो जगह बनाई जाती है जिसमें आप अपने उत्तर को पूरी तरीके से लिख सकते हैं। तो आपको खुद समझना होगा कि 150 वर्ड में कैसे हम अपने उत्तर को पूर्णतः संतुष्टिपरक लिखें। बहुत मुश्किल हो जाता है दोस्तों, बहुत मुश्किल हो जाता है जब आप इसका अभ्यास नहीं करते हैं तो। इसलिए सबसे पहली बात ये होती है कि एनसीईआरटी हमें ये बात बताती है कि हमें शुद्ध शब्द लिखने चाहिए, सरल भाषा में लिखना चाहिए और कम शब्दों में पूर्ण ज्ञान, पूर्ण अर्थ देने वाले वाक्य को लिखना चाहिए। तो दोस्तों अगर जब आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो एनसीईआरटी के माध्यम से ही आपको ये बेसिक नॉलेज हो जाता है। दूसरी बात रही दोस्तों, अगला हम देखें अगर पीटी की बात करते हैं, देखिए प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में मैं आपको गारंटी से बात बताता हूं दोस्तों, ये बात एकदम अनुभव में है, अनुभव के माध्यम से मैं आप सभी को बता रहा हूं, या सफल अभ्यर्थियों का अगर आप उनका संवाद सुने, अगर उनकी बातें सुने, उनकी पढ़ाई में सबसे ज़्यादा योगदान किस पुस्तक का रहा है, ठीक है, किस अभ्यास खंड का रहा है, तो दोस्तों एनसीईआरटी आती है। क्योंकि देखिए एनसीईआरटी से सीधे सीधे प्रश्न बनते हैं, मैं आपको सीधे बता रहा हूँ इस बात के लिए आप देखें सीधे प्रश्न आते हैं यहाँ से। खासतौर से कुछ एनसीईआरटीज हैं जहाँ से ज्योग्राफी है, ठीक है, पॉलिटी है, हिस्ट्री है, यहाँ के प्रश्न तो सीधे बनते हैं।
तो आप सभी को इस बात का ध्यान रखना है कि एनसीईआरटी जो है प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू, दोस्तों जब आप देखिए आपको क्रमिक ज्ञान हो जाता है तो आप इंटरव्यू, है ना, इंटरव्यू भी बेहतर तरीके से बोल पाते हैं, सरल शब्दों में बोल पाते हैं, क्योंकि देखिए एग्जामिनर आपको आपकी विद्वता का परीक्षण तो कर रहा है, लेकिन विद्वता के साथ साथ उस आपके एक मौलिक स्वरूप का भी परीक्षण करता है जिसमें आप किसी जटिल बात को, किसी कठिनाई को बहुत ही सरलता से प्रस्तुत करें। क्योंकि देखिए प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के एग्जाम के बाद ये जस्टिफाई होता है कि आपके सोचने या समझने का क्या स्तर है, और यही स्तर आपके प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू में चेक किया जाता है। क्योंकि देखिए इतिहास भूगोल पढ़ करके विद्वता हासिल करने के बाद जब आप जाते हैं तैयार अपने फील्ड में जाते हैं तो जो ज्ञान होता है उससे ज़्यादा अनुभव का प्रयोग अपने जीवन में आप करते हैं, क्योंकि आपको ट्रेनिंग कराई जाती है, आपको सिचुएशंस बताई जाती है, समझाई जाती है, और उसके बाद फिर आप उस फील्ड के एक्सपर्ट हो जाते हैं। अब अगर कहा जाए तो इतिहास विषय बहुत है, बहुत अच्छा है, ज्योग्राफी बहुत अच्छा है, तो आप देखेंगे कि इन सभी विषयों के समुच्चय से अलग-अलग विषयों में लोग तैयारी करते हैं, अलग-अलग विषयों से लोग सफल होते हैं। तो <clears throat> ये बात आपको बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखना चाहिए कि अगर आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो शुरुआती स्तर में आप बहुत बेहतर तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों मेरा आपसे अनुरोध है, एनसीईआरटी एक दो बार नहीं, दसियों बार पढ़नी चाहिए, टेन टाइम्स पढ़नी चाहिए। देखिए दो, दोस्तों अभी क्या ट्रेंड चल रहा है, अभी जो ट्रेंड चल रहा है जैसे दिल्ली में या हम कहें खासतौर से एडटेक में जो ऑनलाइन क्लासेस हैं, इसमें जो ट्रेंड चल रहा है इसमें बहुत हाई हाई नॉलेज की बात की जा रही है। बहुत ऐसा यूपीएससी को ऐसा बताया जा रहा है कि आपको ये पढ़ना है, इस डेप्थ में जाना है, इतना पढ़ना है, बहुत बहुत डेप्थ की बात करता है। लेकिन आप जब पेपर पाते हैं तो पेपर एक बैलेंस का होता है, बैलेंस पेपर होता है। मतलब अगर आपको कठिन भी है तो कुछ मामलों में वो सरल भी है, काफी बैलेंस करके पेपर चलता है। और आप देखें कि इस बैलेंस नेचर को अगर आप पकड़ के फिफ्टी परसेंट है ना पीटी, मेंस और इंटरव्यू में कर लेते हैं तो आप रैंकर होते हैं, आप रैंकर होते हैं। तो दोस्तों आपको अपनी व्यवस्था बहुत अच्छी तरीके से लेके चलनी है, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट आपको नहीं रखना है कि किसी विषय को बहुत डेप्थ में पढ़ने के चले गए आप। ऑप्शनल में थोड़ा सा आपको अलग से मेहनत करने की आवश्यकता है। जीएस में आप एक बैलेंस अप्रोच बनाइए, किसी विषय को कम मत पढ़िए, किसी विषय को ज़्यादा मत पढ़िए, ठीक है, क्योंकि नंबर आपको समान मिलने हैं, आपको अपनी परीक्षा को उत्तीर्ण करना है दोस्तों, तो कम से कम मेहनत में बेहतर से बेहतर प्रयास करने की कोशिश करिए दोस्तों। तो ये एनसीईआरटी जो आपका प्रश्न है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों।
बहुत महत्वपूर्ण है, आपको इसके ऊपर तो पूरा फोकस करना ही पड़ेगा, आवश्यक है यह पूरा विषय पढ़ना। अब हमारी जो श्रृंखला शुरू होती है टेस्ट सीरीज की दोस्तों, जो हम लोग दे रहे हैं PYQ plus model questions, model questions दोस्तों। तो इसमें पहला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पे है, आप सभी से पढ़ सकते हैं दोस्तों। मोस्ट वेलकम आप सभी का। चलिए जुड़े आप सभी और शुरू करते हैं आज की पहले प्रश्न की श्रृंखला। दोस्तों प्रश्न कह रहा है कि ब्रिटिश भारत में न्याय व्यवस्था, जुडिशरी सिस्टम, न्याय व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। न्याय व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए दोस्तों। अब देखिए, बंगाल रेगुलेशन एक्ट के अनुसार ही न्यायपालिका में भारतीयों के निजी और मालिकी अधिकारों के बारे में फैसला होने लगा। वही बंगाल रेगुलेशन केवल अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित किया जाता था। भारतीय कानून व्यवस्था और न्याय न्यायालय कार्य प्रणाली को सुनिश्चित बनाने के लिए 1833 में, 1833 में भारतीय विधि आयोग का गठन किया गया। दोस्तों इसमें से आपको बताना है क्या सही है दोस्तों, क्या सही है आपको ये बताना है। तो चलिए आप सभी का स्वागत है दोस्तों, आप सभी बताइए इसमें से क्या उत्तर सही होगा आपका, क्या सही होगा दोस्तों। चलिए रीड करिए, आप सभी रीड कर लीजिए। देखिए मैंने आपको बताया दोस्तों कि कुछ शब्द ऐसे हैं जैसे केवल, कभी, सभी, शायद, अनुमान, हो सकता है, नहीं है, है, ये शब्द जो है ये थोड़े से बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द हैं दोस्तों। देखिए हर एक, हर एक क्लास में मैं आप सभी को इन शब्दों पे थोड़ा सा फोकस कराने का प्रयास करता हूँ। क्यों करता हूँ? क्योंकि ये शब्द बड़े महत्वपूर्ण है दोस्तों, लेकिन बहुत ध्यान से इन्हें पढ़ना है दोस्तों, बहुत ध्यान से पढ़ना है कि अगर गलती से भी आपने पूरी तरीके से इन्हें सत्य माना कि जहां केवल होगा वो पूरी तरीके से गलत होगा, तो ऐसा नहीं है। लेकिन दोस्तों कहा जा सकता है कि बहुत कम चीज़ें ऐसी हैं जो केवल सभी और कभी-कभी हो सकती हैं। तो आप इन चीज़ों पे थोड़ा सा गौर करेंगे तो आपका उत्तर सही होगा। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं तो बंगाल रेगुलेशन केवल अंग्रेजी भाषा में नहीं प्रयोग किया जाता था दोस्तों, बल्कि हिंदी और बंगाली में भी इसका प्रयोग होता था। तो आप देखिए दो को अगर आप हम हटाते हैं <clears throat> दो को हटा देते हैं तो देखिए एलिमिनेशन करके मैंने आप सभी को बहुत ही शानदार तरीके से प्रश्न को सरल करने का, सॉल्व करने का दोस्तों तरीका आपको बताया है। मैं नहीं आपसे पूछ रहा कि बंगाल रेगुलेशन एक्ट के अनुसार ही न्यायालयों में भारतीयों के निजी और मालिकी अधिकारों के बारे में फैसला होने लगा। अगर आप कंफ्यूज हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन दोस्तों जैसे इस शब्द से ही पकड़ सकते हैं, ये यूपीएससी में आया हुआ प्रश्न है दोस्तों, ये यूपीएससी में आया हुआ प्रश्न है और ऐसे ही बहुत जटिल प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन उसका सरल तरीके से उत्तर निकाला जा सकता है। तो आप देखिए इसका उत्तर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। बहुत कठिनाई नहीं होगी दोस्तों। एक बार रीड कर लें आप सभी, आप दोस्तों रीड कर सकते हैं इसे और आप देख सकते हैं इसकी व्याख्या। देखिए 1781 में एक एक्ट के जरिए अंग्रेजी कानून के प्रयोग को सिर्फ अंग्रेजों तक सीमित कर दिया गया, मगर बदलती हुई परिस्थिति में भारतीय प्रजा के से सुनिश्चित कानूनों की आवश्यकता महसूस होने की गई और इस आवश्यकता के लिए 1793 में 1793 में बंगाल रेगुलेशन एक्ट लाया गया। दोस्तों बंगाल रेगुलेशन में काफी हद तक हिंदू और मुसलमानों के वैयक्तिक कानूनों की चर्चा की गई, ठीक है, क्योंकि बंगाल रेगुलेशन को अंग्रेजी तथा भारतीय भाषाओं में प्रकाशित किया गया। देखिए भारतीय भाषाओं मैंने कहा ना हिंदी और बंगाली जैसे भाषाओं में प्रकाशित किया गया। इस प्रकार अस्पष्ट प्रथाओं और शासक की मर्जी पर आधारित न्याय व्यवस्था के स्थान पर लिखित कानून और नियमों की न्याय व्यवस्था अस्तित्व में आ गई। पढ़ लीजिए, रीड कर लीजिए, देखिए रीड कर लीजिए आप सभी दोस्तों। देखिए प्रश्न को बहुत ही बारीकी के साथ आपको पढ़ना होगा, बहुत ही व्यवस्थित तरीके से आपको पढ़ना होगा दोस्तों, तब जाकर के आप उन्हें समझ सकते हैं। देखिए कहीं से कठिन नहीं था, प्रश्न बड़ा था, प्रश्न काफी बड़ा आपको दिखाई दे रहा था, ऐसा लग रहा था कि हमने नहीं पढ़ा है, लेकिन आपको मैंने छोटा सा तरीका बताया प्रश्न को सॉल्व करने का। दोस्तों यूपीएससी का जो प्रश्न है वो बहुत ही सरलतम तरीके से सॉल्व किया जा सकता है, उसके लिए बहुत कठिनाई नहीं, लेकिन थोड़ा सा आपको बेसिक अध्ययन होना चाहिए, बेसिक नॉलेज आपको होनी चाहिए। इसलिए मैंने आपसे कहा कि प्रारंभिक स्थिति में एनसीईआरटी का पढ़ते रहना बहुत जरूरी है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। फिर से देखिए निकालिए। वैसे देखिए ब्रिटिश भारत में सिविल सर्विसेज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर, पर विचार कीजिए। देखिए सिविल सर्विस की, सिविल सर्विस की स्थापना का वास्तविक श्रेय फादर ऑफ सिविल सर्विसेज है ना, कार्नवालिस को कहा जाता है। सिविल सर्विसेज में प्रवेश पाए तरुणों को, तरुण का मतलब होता है नवयुवक, नवयुवकों को शिक्षा देने के लिए 1801 ईस्वी में कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना हुई। वहीं सिविल सर्विसेज की स्थापना से ही इनमें नियुक्ति के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं का की व्यवस्था की गई। रीड करिए आप सभी, पढ़िए दोस्तों, आप सभी रीड करिए अच्छे से। देखिए, फादर ऑफ सिविल सर्विसेज किसे कहा जाता है? दोस्तों देखिए, एक सही है क्योंकि कॉर्नवालिस को ही फादर ऑफ सिविल सर्विसेज कहा जाता है। तो दोस्तों फिर से मैं आपसे कहूंगा, ऑप्शन पे जाइए, एक नहीं है उसे काट दीजिए। अब आपके पास दो हैं, मैंने आपसे कहा कि अगर आप गलत भी लगाते हैं, मान लीजिए आप गेस भी करते हैं, तो कम से कम आपका औसत 50-50% का तो होगा, क्योंकि अभी आप कर रहे थे 25% के रेशियो में आपका सही जा रहा था, 1/4 सही होने के चांसेस थे, लेकिन अभी दोस्तों 1/2 सही होने के चांसेस हैं आप में। ठीक है, तो अब बताइए क्या उत्तर होगा। अब सोचिए, देखिए देखिए अगर आपने पढ़ा होगा दोस्तों तो इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जो सिविल सर्विसेज की प्रतियोगिता परीक्षा शुरू होने की बात है, ये कॉर्नवालिस से बहुत बाद की बात है दोस्तों, बहुत बाद। अठारह में पहली बार भारत, अठारह का एक्ट आया था जिसमें पहली बार भारत में सिविल सेवा की परीक्षा कराए जाने का प्रावधान किया गया था। आप समझिए, तो अगर हम माने ऑप्शन नंबर 3 जो है वो हमारा गलत हो जाता है। ठीक है, 1801 ईस्वी में बिल्कुल सही बात है, कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना हुई, जहां उस समय भारत में जो नियुक्त सिविल सेवा के अधिकारी थे उनको ट्रेंड किया जाता था। जैसे आज लबासना है, वैसे इनको कहाँ रखा जाता था? कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज में इनको रखा जाता था। दोस्तों जब तीसरा गलत हो जाएगा तो ये ऑप्शन कट गया आपका, ये सही हो जाएगा। ठीक है, रीड कर लीजिए आप सभी, देखिए प्रश्न को।
चलिए अगला देखते हैं। देख लीजिए, आप व्याख्या पढ़िए। सिविल सर्विसेज प्रभावशाली पद और ऊंचा वेतन प्रदान करती है, इसीलिए इंग्लैंड में खानदानी परिवारों के तरुण या नवयुवक इसके लिए लालायित रहते हैं। लंबे समय तक कंपनी के डायरेक्टर ही सिविल सर्विसेज के सदस्यों की नियुक्ति करते थे। इसलिए कंपनी की सिविल सर्विसेज में इंग्लैंड के कुछ प्रभावशाली परिवारों का वर्चस्व रहा। नियुक्ति की यह व्यवस्था अठारह सौ तिरपन तक चली दोस्तों। उसके बाद प्रतियोगिता परीक्षा शुरू होने लगी और आपको मैंने बताया कि सिविल सर्विसेज में प्रवेश पाए तरुणों को भारत की शासन व्यवस्था, समाज व्यवस्था, भाषाओं, परंपराओं में भली भांति परिचित होना होता था। इसके लिए उन्हें कलकत्ता के लॉर्ड फोर्ट, कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज में इनके प्रशिक्षण का कार्य दोस्तों यहाँ किया जाता था। तो अब आप देखिए जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, जब आप उन्हें पढ़ते हैं और उनकी व्याख्या तैयार कर लेते हैं तो आपके पास बहुत सारा नॉलेज हो जाता है दोस्तों। इसीलिए आप सभी को लगातार प्रश्न करते रहना चाहिए। अगर आप प्रश्न सॉल्व करते हैं तो आपको बेहतर तरीके से इसको सीखने का मौका मिल जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। Pitt's India Act, Pitt's India Act 1784 में के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उस समय विलियम पिट ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था। पिट इंडिया एक्ट की एक धारा में कहा गया था कि अंग्रेज अब नए इलाके नहीं जीतेंगे। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। पिट्स इंडिया एक्ट का बहुत ही शानदार प्रश्न है दोस्तों, आप सभी से बताइए, रीड करिए दोस्तों, आप सभी रीड करिए इसे। मैंने आप सभी को फुल स्क्रीन दिया है, आप सभी इसको देखिए। दोस्तों अगर आप सभी को 1784 में जो पिट्स इंडिया एक्ट आया था, अगर आपको पता हो तो पिट्स इंडिया एक्ट जो था वो उस समय वहां के प्रधानमंत्री के नाम से ही आया था, ये बात सही होती है, ठीक है। तो इस बात की सहमति हो गई कि उस समय विलियम पिट जो थे वो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे, बिल्कुल सही बात है। फिर मैंने कहा कि एक सही है तो आप देखिए दो ऑप्शन आपके ऑटोमेटिक हट जाते हैं, फिर बचे दो ऑप्शन। देखिए पिट इंडिया एक्ट में कहा गया था कि अंग्रेज अब नए इलाके नहीं जीतेंगे। आपको समझाता हूं। देखिए 1773 का जो एक्ट आया था, है ना, उससे रेगुलेटिंग एक्ट कहा जाता है। रेगुलेटिंग एक्ट है ना, नियंत्रण कानून कहा जाता है। उसके बाद देखा गया कि जो इसके बाद अगला ही एक्ट है सत्रह सौ चौरासी, एटी फोर, जो पिट्स इंडिया एक्ट कहा जाता है। इसके अंतर्गत ये बात कही गई कि जो जितने राज्य अभी तक जीते गए हैं पहले उन्हें व्यवस्थित किया जाए, पहले उन्हें स्थायी किया जाए, तब जाकर के हम अगले राज्यों की ओर अपने कदम बढ़ाएंगे। अगर हम जो जीतते जा रहे हैं उसे हारने का खतरा बना हुआ है तो हमारी जीत का कोई मतलब नहीं है। हम अपनी जीत के साथ-साथ उस जीत को स्टेबल करते हुए चलें, स्थायित्व देते हुए चलें, ये बहुत आवश्यक है, ये बहुत आवश्यक है। इसीलिए ये दोनों कथन आपके सही हो जाते हैं। व्याख्या देखें अब। देखिए पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में बना। उस समय विलियम पिट ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हुआ करते थे। इस कानून के अंतर्गत ब्रिटेन में एक नई नियंत्रण परिषद का गठन किया गया। भारत में कंपनी पर नियंत्रण रखती थी जो, वहीं कम आप देखें गवर्नर जनरल की शक्ति मजबूत कर दी गई और उसे भारत स्थित सभी ब्रिटिश फौजों, कंपनी, ब्रिटिश सरकार, दोनों ही फौजों का मुख्य सेनापति कर दिया गया। थल सेना और जल सेना, दोस्तों दोनों का मतलब होता है थल सेना और जल सेना, दोनों का सेनापति नियुक्त कर दिया गया। मगर इस धारा का किंचित ही पालन हुआ दोस्तों। ब्रिटेन के आर्थिक हितों के लिए नए इलाकों को जीतना आवश्यक हो गया। ध्यान रखिएगा, ये बातें जो हमने प्रश्न में कही हैं उसको यहाँ से कोरिलेट करिएगा। रिलेशन अगर आपको रिलेट यहाँ से करना है तो सावधानी से रिलेट करिए, क्योंकि प्रश्न देखिए हमने कहा है, हमने पूछा है कि धारा में कहा गया था कि अंग्रेज अब नए इलाके नहीं जीतेंगे। बिल्कुल इस बात की सहमति की जा रही है कि देखिए अब वो अभी नए राज्य नहीं जीतेंगे जब तक पुराने राज्यों को हम व्यवस्थित नहीं कर देते। लेकिन दबाव बढ़ता जा रहा था, नए क्षेत्रों में उनकी स्थिति संशयात्मक हो गई थी। इस वजह से उन्होंने नए राज्यों को भी जीतना प्रारंभ कर दिया। दोस्तों नए राज्यों को भी जीतना प्रारंभ कर दिया। अब अगला देखिए, रेगुलेटिंग एक्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वहीं भारत के मामले में ब्रिटिश सरकार का यह पहला सीधा हस्तक्षेप था। यह पहला सीधा हस्तक्षेप था। बंगाल के गवर्नर को कंपनी के सभी भारतीय क्षेत्रों का गवर्नर जनरल बनाया गया। पढ़िए दोस्तों, देखिए आधुनिक भारत आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है दोस्तों। ये न सिर्फ पीटी के लिए बल्कि मेंस के लिए भी इसका बहुत इंपॉर्टेंस है। मेंस के लिए भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी तैयार रहिए अपने सफलता के लिए। उससे बेटर है कि आप सभी अभी अपने प्रिपरेशंस को बहुत ही राइट डायरेक्शन में रखिए दोस्तों। चलिए देखें सरल प्रश्न आप सभी के लिए। रेगुलेटिंग एक्ट के बारे में आपको बताना है। देखिए, बंगाल के मामलों में ब्रिटिश सरकार का यह पहला सीधा हस्तक्षेप था दोस्तों। 1773 का जो एक्ट आया, 1773 का एक्ट आया, उसमें जो कंपनी का गवर्नर हुआ करता था, अब वो किसका गवर्नर हो गया? बंगाल का गवर्नर। दोस्तों क्या हो गया? कंपनी से कहां पहुंच गया? बंगाल के गवर्नर के रूप में जाना जाने लगा। तो दोस्तों हम कहें सीधा बंगाल में हस्तक्षेप कर दिया तो बात सही है। फिर मैं आपसे कहूंगा कि चलिए हम लोग देखते हैं, जहां ऑप्शन एक नहीं है उसे हटा देते हैं। देखिए दो हट जाएगा और मतलब बी हट जाएगा और डी हट जाएगा आपका, बचा फिर से ए और सी। बंगाल के गवर्नर को कंपनी के सभी भारत, भारतीय क्षेत्रों का गवर्नर जनरल बनाया गया। दोस्तों आपको क्या लग रहा है, क्या उत्तर होना चाहिए? मैंने आपको सरल करना सिखा दिया है, सरल करना सिखा दिया है। जटिल प्रश्नों पे भी पकड़ कैसे बनाएं मैंने आपको सिखा दिया दोस्तों। कम आ रहा है फिर भी सही कर सकते हैं, कम आ रहा है फिर भी आपको प्रश्न सही कर सकते हैं दोस्तों। बिल्कुल मैं अगर कह रहा हूं कि बंगाल का गवर्नर था तो वह भारत, बंगाल कहाँ है, एक भारतीय क्षेत्र है, उस पर सभी चीजों का नियंत्रण हो जाएगा दोस्तों। आप देखिए ऑप्शन हो जाएगा आपका एक और दो। रीड करिए प्रश्नों को, पढ़िए। मैंने उत्तर भले ही दे दिया हो लेकिन प्रश्नों को आप बेहतर तरीके से पढ़िए, फिर आंसर आप समझने का प्रयास करिए। पढ़िए, ये लीजिए व्याख्या पढ़िए अच्छे से, व्याख्या पढ़ें आप सभी। जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों कि रेगुलेटिंग एक्ट नियंत्रणकारी कानून था जो 1773 ईस्वी में बना। कंपनी के हाथों में राजनीतिक सत्ता छीन लेने के उद्देश्य से ब्रिटिश सरकार ने यह पहला कानून बनाया था, क्योंकि अब जो कंपनी को अधिकार दिए गए थे वो अधिकार छीन लिए जाएंगे और वो अधिकार किसको दे दिया जाएगा, ब्रिटिश सरकार अपने पास स्वयं रखेगी। इसके अंतर्गत एक नया प्रशासनिक ढांचा तैयार किया गया, एक नया प्रशासनिक ढांचा खड़ा किया गया। दोस्तों अब देखिए, न्याय व्यवस्था के लिए एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। इसी एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता में पहली बार सुप्रीम कोर्ट की स्थापना इसी एक्ट के अंतर्गत की गई दोस्तों। एलियाज इम्पे, एलिजा इम्पे, एलिजा इम्पे इसके पहले चीफ जस्टिस रहे। प्रत्येक अफसर के लिए आवश्यक कर दिया गया कि वो इंग्लैंड वापस लौटते समय अपनी संपत्ति का ब्यौरा दे, क्योंकि देखिए जब अठारह सौ सत्रह सौ सत्तावन का युद्ध हुआ था तो उसमें क्लाइव और क्लाइव की जो अन्य महत्वपूर्ण लोग थे उन्होंने बहुत ज़्यादा पूरे बंगाल का शोषण किया था। ठीक है, लोग अनावश्यक तरीके से धन का शोषण करते थे, शासकों को कमजोर करते थे, क्षेत्र को कमजोर करते थे और ब्रिटेन में जाकर के अपने प्रभुत्व को स्थापित करते थे। इसके लिए इन्होंने क्या कर दिया कि जिस तरीके से आज भी, आज वर्तमान के दौर में भी कोई अधिकारी जब अपने पद को धारण करता है या पद पदोन्नति प्राप्त करता है या कोई नेता शपथ लेता है, उससे पहले वह अपनी संपत्ति का ब्यौरा देता है। हाल ही में बंगाल के गवर्नर को अब कंपनी के समस्त भारतीय क्षेत्रों का गवर्नर जनरल मान लिया गया। भारत के मामले में ब्रिटिश सरकार का यह पहला सीधा हस्तक्षेप था, डायरेक्ट इंटरफेयर, इंटरफेयर था, डायरेक्ट इंटरफेयर दोस्तों। तो आप देखिए ये बिल्कुल सही हो जाता है, डायरेक्ट इंटरफेयर था यहाँ पे, डायरेक्ट इंटरफेयर था। अब देखिए दोस्तों अगला, भारत में ब्रिटिश शासन द्वारा लागू किए गए सामाजिक कानूनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में ब्रिटिश शासन द्वारा लागू किए गए सामाजिक कानूनों के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। अठारह सौ उनतीस ईस्वी में बने एक कानून के जरिए सती प्रथा पर रोक लगा दी गई, जो कार्नवालिस के समय की घटना है, ध्यान रखिएगा। अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह कानून बनाया गया। 1843 में कानून बनाकर दास प्रथा को का अंत कर दिया गया। बहुत ही लॉजिकल प्रश्न है दोस्तों, मैं आपको इसमें देता हूं, तकरीबन आप मुझसे दो मिनट लें, दो मिनट में आपको देता हूं। बहुत ज्यादा समय होता है, दो मिनट तो बहुत ज्यादा समय होता है, लेकिन दोस्तों प्रश्न ऐसा है कि मैं आपसे चाहता हूं कि आप उन बारीकियों को पकड़ें, उन बहुत ही छोटी गलतियों को पकड़ना सीखें जो आपके ह्यूमन एरर में आती हैं, मानवीय भूल जो क्लास में, एग्जाम हॉल में आप जानते हुए भी प्रश्न कर देते हैं, क्योंकि आपके दिमाग में चल रहा है कि हाँ बिल्कुल सही है, अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा कानून का अंत हुआ था, यस राइट, आप राइट लगा देते हैं और देखते हैं यस राइट है, है ना। अब जहां दो नहीं है हम काट देते हैं, तो आप, आप ऐसे एलिमिनेट करते हैं बच्चा, ऐसा नहीं करना है, सावधानी से पढ़िए। मैंने आपसे कहा सावधानी से पढ़िए, आप पढ़िए और जवाब दीजिए, पढ़िए आप अच्छे से। आपको सोचना है कि पहली लाइन में क्या फैक्ट दिए गए हैं। अठारह सौ उनतीस में क्या सती प्रथा का अंत हुआ था? क्या उस समय जो गवर्नर जनरल था वो कॉर्नवालिस था?
दोस्तों क्या उत्तर होगा बताइए आप सभी। आपको बताना है क्या सही है। दोस्तों मैं अगर आपसे बात करता हूं, मैंने आपको पढ़ाया है कई बार क्लासेस में, ऑनलाइन ऑफलाइन जहां जहां कक्षाएं ली हैं, ये सरल प्रश्न है, ये बहुत जटिल प्रश्न नहीं है। जो उत्तर आप सभी दे रहे हैं गलत, ये जटिल प्रश्न नहीं है, सरल प्रश्न है बिल्कुल। देखिए अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का अंत हुआ, लेकिन उस समय क्या कॉर्नवालिस था या लॉर्ड विलियम बेंटिंक? तो दोस्तों आप देखिए, जब एक आपका गलत हो गया, पूछ रहा है सही, तो ये कैंसिल, ये कैंसिल और ये कैंसिल, दोनों पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। एलिमिनेट करके मैं आप सभी को एक ऐसी आदत दे रहा हूं जिससे आप सभी के प्रश्न ज्यादा से ज्यादा सही हो। मैंने दोनों ऑप्शन पढ़ा ही नहीं, अब ऑप्शन ही नहीं बचा है, ऑप्शन एक ही बचा है बी, तो बी सही हो जाएगा, दो और तीन बिल्कुल सही हो जाएंगे, क्योंकि देखिए केवल एक गलत है, केवल एक और तीन गलत है, और एक दो तीन तो बिल्कुल, क्योंकि उस सब में एक कॉमन है दोस्तों, एक कॉमन है। और जबकि एक गलत है, क्योंकि एक में सुधार क्या है कि देखिए आप जब बहुत स्पीड में पढ़ते हैं, बहुत तेजी से पढ़ते हैं, तो आपका कंसंट्रेशन जो होता है वह आपकी पास्ट मेमोरी से अटैच करता है। आपकी पास्ट मेमोरी में बहुत तेज से रिफ्लेक्टन रिफ्लेक्शन आएगा। अठारह सौ उनतीस और सती प्रथा का अंत, बिल्कुल सही बात है, ये मैंने बार बार पढ़ा, बड़ा सरल प्रश्न पूछा, लेकिन वही स्पीड जो होती है आपके लिए एक बहुत ह्यूमन एरर कवर कर देती है जब आप ध्यान से नहीं पढ़ते हैं। तो समझदार हैं आप सभी और अच्छा करेंगे, क्योंकि हम लोग इसीलिए प्रयास कर रहे हैं जिसे आप सभी समझ सकें। सती प्रथा पर बना कानून गवर्नर जनरल विलियम बेंटिंक के समय लागू था। ईश्वरचंद्र विद्यासागर के प्रयास से सरकार ने अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह कानून बनाया। डलहौजी इस समय शासक हुआ करता था, गवर्नर जनरल हुआ करता था। इस कानून ने हिंदू विधवा को पुनः विवाह करने की अनुमति दे दी। वहीं दूसरी ओर भारत में गुलामों का व्यापार भी होता था, उन्हें अन्य ब्रिटिश राज्यों में उपनिवेशों में बेचा और भेजा जाता था। दोस्तों अठारह सौ तिरालीस में दास प्रथा को भी अंत कर दिया गया। रीड कर लें आप सभी, रीड करिए आप सभी।
चलिए अगला देखते हैं। ब्रिटिश भारत में आधुनिक शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ब्रिटिश भारत में आधुनिक शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, ब्रिटिश भारत में मॉडर्न एजुकेशनल सिस्टम के बारे में आपको बताना है। देखिए, कंपनी की सरकार की सहायता से खुलने वाली पहली शिक्षण संस्था कलकत्ता मदरसा और बनारस संस्कृत कॉलेज था। ब्रिटिश सरकार ने भारत में शिक्षा के विकास के लिए पहला कदम 1813 के चार्टर्ड में के बाद उठाया था दोस्तों। अब देखिए, बहुत मैं तो कहानियों के माध्यम से इन्हें आप सभी की क्लास में पढ़ा चुका हूं, बता चुका हूं, तो आपसे तो गलत नहीं होना चाहिए दोस्तों, प्रश्न गलत नहीं होने चाहिए। पढ़िए दोस्तों, आप सभी रीड करिए इसे। आप सभी अपने आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए, कमेंट बॉक्स में दीजिए, और यदि आप सभी को कुछ नहीं समझ में आ रहा है दोस्तों तो वो भी कमेंट बॉक्स में लिखिए, उसका जवाब आपको तत्काल दिया जाएगा दोस्तों। आप जुड़े हैं Ramani institute for civil services Rajkot में दोस्तों, आपके साथ Rajkot में पूरी व्यवस्था के साथ बिल्कुल वही माहौल जो कहीं आप दूर जा करके प्राप्त करते हैं दोस्तों, कहीं जाने की आवश्यकता नहीं, आप गुजरात में ही रह करके एक बेहतर माहौल को प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। और आप देखिए आपके साथ जुड़े हैं, हमारी टीम को लीड कर रहे हैं वी के ramanisir, Vinod Kumar Ramani जी, बहुत ही शानदार एजुकेटर, सक्सेस गुरु और सरल स्वभाव के व्यक्तित्व वाले एक ऐसे मार्गदर्शक हैं जिनसे आप सीधे संवाद कर सकते हैं। चलिए देखते हैं दोस्तों, कंपनी की सरकार की सहायता से बिल्कुल सही बात है, पहली शिक्षण संस्थाओं का ओपन हुआ जिसे कलकत्ता मदरसा और बनारस संस्कृत कॉलेज कहा गया। अब आप मान लीजिए इसको थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं तो आप इसे याद करिए कि दोस्तों एक लाख रुपया पहली बार, एक लाख रुपया पहली बार भारतीय शिक्षा के लिए, इंडियन एजुकेशन सिस्टम के लिए दिया गया। आगे चल के 1833 ईस्वी में, 1833 ईस्वी में ये फंड पास हो जाता है और 1835 में लॉर्ड मैकाले के नेतृत्व में प्रथम विधि आयोग की स्थापना की गई और उसे शिक्षा आयोग का प्रमुख बनाया गया दोस्तों। तो आप देखिए आपका उत्तर हो जाएगा सी। व्याख्या पढ़ लें, दोनों कथन सही हैं, रीड करिए आप सभी, क्या व्याख्या है रीड करिए।
अच्छे से रीड करिए दोस्तों। देखिए कलकत्ता मदरसा और संस्कृत, बनारस संस्कृत विद्यालय की स्थापना इक्यासी और इक्यानवे में, ठीक है, इसकी हुई थी सत्रह सौ इक्यासी में, इक्यासी में, और ये हुआ था 1791 में दोस्तों, ठीक है। वहीं आप देखिए 1813 ईस्वी में चार्टर्ड एक्ट के अंतर्गत एक लाख रुपए मैंने आप सभी को बताया कि मंजूरी दे दी गई इंडियन एजुकेशन के डेवलपमेंट के लिए। तो आप सभी को सारी बातें आपको याद हैं दोस्तों, अच्छी बात है, आप सभी इसको पूरा करते जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न आपका, अगला प्रश्न है कि भाईचारा, महाल और अंग्रेज, तीन शब्द दिए गए हैं जिसका अर्थ आपको सुमेलित नहीं है बताना है। जमीन पर गांव बिरादरियों का सामूहिक स्वामित्व, महाल गांव का समूह, वही अंग्रेज नवाब भारत में रहने वाले सभी अंग्रेज अफसर दोस्तों। सोचिए क्या इसका उत्तर होगा। क्या होगा दोस्तों इसका उत्तर? अच्छे से रीड करिए। देखिए ये शब्दावलियां हैं और हर बार एग्जाम में कहीं ना कहीं ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए इसका उत्तर होगा दोस्तों सी, बी होगा दोस्तों, बी, इसका उत्तर होगा बी।
देखिए इसमें व्याख्या देखेंगे तो हमें समझ में आएगा। व्याख्या देखें, देखिए 18वीं शताब्दी में के उत्तरार्ध में भारतीय सामंतों का रहन सहन अपनाने वाले अंग्रेजों को नवाब कहा जाने लगा था, नवाब कहा जाने लगा था दोस्तों। अब आप प्रश्न पे जाइए और देखिए, रीड करिए। देखिए अब रीड करिए दोस्तों, उत्तर आपको पता है, पढ़ के चलिए कि अंग्रेज, वो अंग्रेज जो 18वीं शताब्दी में नवाब में, नवाब भारत में रहने वाले सभी अंग्रेज थे, सभी नहीं थे, जो नवाबों जैसा स्वभाव रखते थे उन्हें कहा जाता था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के क्या कारण थे? बहुत सरल प्रश्न है, बहुत ही सरल प्रश्न है, बहुत चर्चाओं में रहता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के। तो बताइए आपका क्या उत्तर होगा दोस्तों, रीड करिए आप सभी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के क्या कारण थे दोस्तों? देखिए अठारह सौ सत्तावन का जो विप्लव हुआ था, जो क्रांति थी, क्रांति थी, उसके बहुत सारे कारण थे। ब्रिटिश शासन के प्रति असंतोष, तो एक असंतोष शब्द को अगर हम लोग जस्टिफाई करते हैं तो देखिए असंतोष था, ये बात बिल्कुल सही है। तो अगर असंतोष है तो ये बात तो चलिए सही है, हंड्रेड परसेंट असंतोष था। पहले हम लोग एलिमिनेट कर लेते हैं, तो बी वाला हटा देते हैं हम लोग। अभी देखिए यहाँ पे एक, एक ए, सी और डी बचा हुआ है। असंतोष को देखेंगे हर तरीके से। अब दूसरा ऑप्शन देखते हैं, धर्म और जाति के नष्ट होने का दर। दोस्तों देखिए धार्मिक, अंग्रेजों का धार्मिक हस्तक्षेप था। आप देखिए तो अठारह सौ छप्पन का जो एक्ट आया है, एक्ट जो रहा है दोस्तों, उसके अंतर्गत कहा गया कि अब हिंदू जो हैं वो तिलक नहीं लगाएंगे, है ना, और जो सिख हैं वो पगड़ी नहीं पहनेंगे, जो इस्लामिक हैं वो दाढ़ी नहीं रखेंगे। मतलब अब तिलक और पगड़ी और दाढ़ी रखना, तलवार रखना, कृपा है ना, तलवार रखना, ये हमें अंग्रेज समझाएंगे, समझ गए ना, ये अंग्रेजी कानून के तहत आएगा। तो आप इतना मान के चलिए कि अंग्रेजों ने हमारे धर्म में पूरी तरीके से हस्तक्षेप किया है दोस्तों। तो ये एक प्रश्न आपका बनता है। देखिए अभी भी ऑप्शन देखिए, यहाँ दोनों में दो सही है और यहाँ भी दो है, सही हो जाता है। अगला चलते हैं, किसानों और दस्तकारों की बर्बादी।
किसानों और दस्तकारों की बर्बादी। दोस्तों अगर आप देखें जो पूरी अर्थव्यवस्था रही भारत की, पूरी अर्थव्यवस्था, वो आप देखिए बहुत अच्छी तरीके से अगर हम लोग देखें तो अंग्रेजों ने भारत की अर्थव्यवस्था को बर्बाद कर दिया, क्योंकि जब तीन भू राजस्व व्यवस्थाएं लागू हुई तो उन भू व्यवस्थाओं के आधार पर अगर हम लोग देखें तो किसान जो है अब स्वतंत्र नहीं रहे अपनी खेती को करने के लिए, कृषि को करने के लिए। जैसे देखिए सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में रही आपका स्थायी बंदोबस्त, 1813 में आपका देखिए महालवाड़ी, 1833 के आसपास में आप देखें रैयतवाड़ी। दोस्तों ये तीनों व्यवस्थाओं ने सबसे ज्यादा जो बर्बाद किया वो किसानों और शिल्पकारों को बर्बाद किया, क्योंकि इतना हाई टैक्स लगा देना, टैक्सेशन का रेशियो बहुत बड़ा कर देना, इनकम पे पूरा अधिकार कर लेना और दोस्तों उनके ग्रोथ के लिए कोई इन्वेस्टमेंट न देना, बहुत इंपॉर्टेंट। इवन यहाँ सोचिए कि स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था के अंतर्गत सनसेट थियरी लागू थी। अगर शाम को छः बजने के बाद अगर कोई व्यक्ति निश्चित समय, निश्चित अवधि के, निश्चित दिन के समय, निश्चित दिन, जैसे मान के चलिए किसी दिन निर्धारित किया गया है कि आपको टैक्स देना है, लेकिन अगर आप छः बजे के बाद या थोड़ा लेट हो जाते हैं तो, तो भी जुर्म, जुर्माना आप पे लगाया जाता था दोस्तों। तो आप समझिए कि दंड की प्रक्रिया कितनी कठोर थी। तो ऐसी स्थिति में अगर आप देखें तो ये एक तो ये असंतुष्ट थे क्योंकि सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक सभी कारणों से असंतुष्ट थे। दूसरा, धर्म के नाम पे मैंने आपको बताया कि सिर्फ एक चीज याद रखिए तभी सही हो जाएगा। अठारह सौ छप्पन का एक्ट जो था उसके अंतर्गत इन्होंने तिलक, पगड़ी, तलवार, ठीक है, दाढ़ी, इन सब चीज़ों पे प्रतिबंध लगाना शुरू कर दिया। ये तो डायरेक्ट हस्तक्षेप हो गया। प्लस सती प्रथा का अंत करना, दास प्रथा का अंत करना, जो हमारी प्राचीन मान्यताएं थी, परंपराएं थी, विधवा विवाह का प्रारंभ करना, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं धार्मिक नियमों में तो हस्तक्षेप कर रही थी, तो ये सही हो जाएगा आपका। किसानों और दस्तकारों की बर्बादी, तो आपने देखा, मैंने आपको बताया तीन भू राजस्व व्यवस्थाएं याद रखिए, इसी से आप कंफर्म कर लेंगे कि क्या लेवल था। तो देखिए एक, एक ऑप्शन तो और कट जाता है, सी कट जाता है। अब ऑप्शन ए होगा या डी होगा। भारतीय सैनिकों की शिकायतें, दोस्तों अगर कहा जाए इसका तत्कालीन कारण, इसे सैनिक विद्रोह भी कहा जाता है। ये तो अठारह सौ सत्तावन के लिए सैनिक विद्रोह, क्योंकि आप देखें बैरकपुर छावनी में रहने वाले मंगल पांडे ने गाय और सुअर की चर्बी कारतूसों में लगाए जाने का विरोध किया और इसी विरोध के कारण उसने अपने ही रेजिमेंट के अपने ही ऑफिसर कैप्टन बाग और हीरोज को गोली मार दी।
ठीक है, तो इस आधार पे अगर आप देखें तो ये सैनिकों का विद्रोह तो था ही। तो दोस्तों इस तरीके से सारे ऑप्शन सही हो जाते हैं आपके, चारों ऑप्शन आपके सही होते हैं। ठीक है, अब आप व्याख्या पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए आप सभी व्याख्या पढ़िए। पढ़िए दोस्तों, व्याख्या पढ़ लीजिए अच्छे से। विद्रोह का कारण भारत में ब्रिटिश नीतियों से उत्पन्न व्यापक असंतोष था। अंग्रेजों की राज्य विस्तार की नीति के कारण भारत के अनेक शासकों और सरदारों में के प्रति असंतोष व्याप्त हुआ। उनकी भू राजस्व की नई व्यवस्था भी असंतोष का कारण थी, मैंने आप सभी को बता दिया। और प्लस आपको डेटाबेस पे मैंने आपको स्ट्रॉन्ग किया है दोस्तों। अब देखिए इसको पढ़िए अच्छी तरीके से। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। पोलीगार कौन थे दोस्तों? पोलीगार कौन थे बताइए, पोलीगार कौन थे? दक्षिण भारत में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह करने वाले जमींदार, किसानों के शोषण के खिलाफ जमींदारों और अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाले, उत्तरी पूर्वी भारत में विद्रोह करने वाले आदिवासी या दक्षिणी, दक्षिण भारतीय व्यापारी वर्ग थे दोस्तों, दक्षिण भारत के व्यापारी वर्ग थे। आप सभी बताइए क्या उत्तर होगा। देखिए सरल प्रश्न है, इसीलिए मैंने कहता हूं कि एनसीईआरटी वगैरह पढ़ना बहुत जरूरी है। एनसीईआरटी वगैरह में सीधे लिखा गया है, सीधे इन प्रश्नों को दिया। और ये दोस्तों यूपीएससी के आए हुए प्रश्नों को मैंने लिया है, आप इसमें ध्यान रखिएगा। पोलीगार कौन थे दोस्तों? देखिए पोलीगार दक्षिण भारत में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह करने वाले जमींदार हुआ करते थे। पोलीगारों के लिए एक शब्द यूज होता था। ये दक्षिण भारत के जमींदार थे जो अंग्रेजों की खिलाफत करते थे, अंग्रेजों का विरोध करते थे। तो ये आपका उत्तर हो जाएगा ए, अर्थात ये दक्षिण भारत में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह करने वाले जमींदार थे। दोस्तों आप देखिए नाइनटीन सॉरी सेवनटीन नाइनटी फाइव से लेकर के 1805 तक दक्षिण भारत में अंग्रेजों के खिलाफ जबरदस्त विद्रोह हुआ दोस्तों। वहीं देखिए कुछ इतिहासकारों ने इसे भारत की स्वाधीनता का पहला युद्ध कहा, भारत की स्वाधीनता का पहला युद्ध कहा दोस्तों। इस विद्रोह का नेतृत्व जमींदारों ने किया दोस्तों। इस विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? जमींदारों ने किया। और वहीं दक्षिण भारत के कुछ भागों में इन जमींदारों को पुलिगार कहा जाता था दोस्तों। क्या कहा जाता था? पुलिगार कहा जाता था। इस प्रदेश के अधिकांश राजाओं ने अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार कर ली और मगर दोस्तों पुलिगारों ने ऐसा नहीं किया। पुलिगारों ने जनता की मदद से विद्रोह कर दिया और इस विद्रोह के प्रमुख नेता थे मरूद पांड्यन और पायचे राजा। यूपीएससी में पूछा गया प्रश्न है, मरूद पांड्यन और पायचे राजा थे दोस्तों। देखिए आप कितना भी पढ़ लीजिए, कितने भी किताबें पढ़ लीजिए, लेकिन जब आपको क्वेश्चंस कराया जाता है, प्रीवियस ईयर के प्रश्न कराया जाता है या मॉडल टेस्ट पेपर कराया जाता है, तो उसके जो आंसर निकल के आते हैं ना, वो कहीं ना कहीं बहुत अलग तरीके से सर्च किए गए होते हैं दोस्तों। ठीक है, उस टॉपिक के बारे में, उस शब्द के बारे में पूरी जानकारी आपको दी जाती है। अब देखिए अगर आपको लिखना हो पोलीगार कौन थे, तो ये इतना, इससे ज़्यादा आपको किताबों में भी नहीं मिलेगा, किसी किताब में इससे ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा, इतना ही पर्याप्त आपके लिए है जानकारी के लिए। तो पोलीगार कौन थे, तो आप इसको अच्छी तरीके से रीड कर सकते हैं दोस्तों। तो आप चलिए लगातार आप पढ़ते रहेंगे तो आप बेहतर होते जाएंगे, लेकिन अभ्यास करना दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है, आप सभी अभ्यास जरूर करिए। आज का आखिरी प्रश्न आप सभी के साथ, शुभकामनाएं आप सभी को। फिर से हम सभी लगे लगातार जुड़े रहेंगे अब आपके साथ क्लासेस में दोस्तों। तो चलिए देखते हैं, वहाबियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वहाबियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वहाबी सदै सैयद अहमद द्वारा स्थापित मुसलमानों के एक संप्रदाय के अनुयायी थे। अगला देखेंगे, वहाबियों की ब्रिटिश विरोधी गतिविधियां 1830 ईस्वी से लेकर के अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक के विद्रोह के बाद जारी रहीं। बताइए कौन सा कथन इसमें से सही होगा दोस्तों। आज का आखिरी प्रश्न है ये। बहावी, बहावी दोस्तों कहा जाए तो यह इस्लाम का एक संप्रदाय है, लेकिन बहुत अलग विचारधारा है इसमें। बहावी सैयद अहमद द्वारा स्थापित मुसलमानों का एक संप्रदाय रहा है। बहावी मंदिर लोटस टेम्पल के रूप में अगर आप देखेंगे दिल्ली में स्थित है दोस्तों, लोटस टेम्पल। अभी जब दिल्ली के टूर पे गुजरात के बच्चे थे तो यहाँ पे ले जाया गया था, इनको दिखाया गया था बहावी।
बहावियों की ब्रिटिश विरोधी गतिविधियां 1830 ईस्वी से लेकर के अठारह ईस्वी के बाद तक जारी रहीं। तो आपको ये देखना है कि जो बहावी थे ये बहुत ही प्रोग्रेसिव थे, बहुत ही प्रोग्रेसिव। ये जो मुसलमानों की मुख्य शाखा थी उससे ज़्यादा नॉलेजेबल थे, है ना। ये ईश्वर की सत्ता, मूर्ति पूजा, इनमें विश्वास न करते हुए एकांत चित्त रख करके मेडिटेशन के थ्रू ईश्वर को प्राप्त करने का या गॉड को या अल्लाह को प्राप्त करने का रास्ता बताते हैं दोस्तों। तो आप देखें त्रुटियां हो सकती हैं इसमें, सावधानी पूर्वक आप सभी प्लीज इसे देख लेंगे इसका उत्तर। चलिए देखिए, बहावी आंदोलन सही है तो इसका दोनों उत्तर आपका यहाँ पे सही हो जाता है दोस्तों। आप देखें उपयुक्त दोनों कथन सही हैं। बहावी सैयद अहमद द्वारा स्थापित मुसलमानों के संप्रदाय के अनुयायी थे दोस्तों। इन्होंने अंग्रेजों के शासन को उखाड़ फेंकने के लिए धर्म युद्ध में शामिल होने हेतु जनता का आह्वान किया। वहीं ब्रिटिश विरोधी गतिविधियों को अंजाम दिया। बंगाल बिहार के कारीगरों और किसानों में बहावियों की तादाद काफी ज्यादा थी दोस्तों, बहावियों की तादाद काफी ज्यादा थी। तो आप दोस्तों इन प्रश्नों को अच्छी तरीके से रीड करें। चलिए दोस्तों आप देखें, आप रीड कर लीजिए इसे। चलिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी। देखिए आप सभी का Ramani's Institute में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। मैं आप सभी के साथ आपका दोस्त मयंक द्विवेदी लाइव रहा आप सभी के साथ। दोस्तों आने वाले दौर में लगातार हम सभी आप सभी के साथ बहुत ही अच्छी तरीके से मोटिवेटेड क्लासेस लेकर के कैसे मेंस लिखा जाए, कैसे निबंध लिखा जाए, कैसे आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, इन सीरीज के साथ साथ दोस्तों ये सीरीज क्रमिक चलती रहेगी PYQ दोस्तों, previous year questions and model test paper दोस्तों, मॉडल टेस्ट पेपर आप सभी के लिए लगे रहेंगे दोस्तों। तो आप सभी बहुत ही अच्छी तरीके से अपना अध्ययन जारी रखिए, अपनी समस्याएं इंस्टीट्यूट तक आकर के बताएं दोस्तों, उसको तुरंत उसका सरलीकरण किया जाएगा, उसे उसका समाधान किया जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको वादा करना होगा कि आप मेहनत करते रहेंगे और सफलता तक पहुंचेंगे, पहुंचेंगे दोस्तों। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच दोस्तों। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।